नमस्कार दोस्तों, आज हम क्या करने वाले हैं भाई, ट्रायंगल के बारे में देखने वाले हैं। हमें देख लिया कि डी ग्रुप में जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना, वो ट्रायंगल से ही आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो वो किस किस प्रकार के क्वेश्चन हैं, किस तरीके से हम सर याद करें, थोड़ी चीज़ याद करें और हमारा ट्रायंगल से जो क्वेश्चन यानी ज्योमेट्री से जो क्वेश्चन भी बन रहा है वो हमारा क्लियर हो जाए, ठीक है। कोई बड़ी मुश्किल वाली चीज़ नहीं है, बहुत ही आसान एक ट्रायंगल से जो भी क्वेश्चन आपके बनते हैं बहुत ज़्यादा ही आसान है। दो चार चीज़ें बस आपको ध्यान में रखनी है या याद रखनी है, कहने का मतलब। अब जैसे यही क्वेश्चन था, इसको समझने से पहले हम थोड़ा सा इसके ट्रायंगल के बारे में, क्वेश्चनों पर जाने से पहले हम थोड़ा सा ट्रायंगल के बारे में एक बार जान लेते हैं फटाफट से, ज़्यादा टाइम ना लेके हम फटाक से जान लेते हैं। देखिएगा, अगर बात कर ले हम ट्रायंगल की, तो जो भी एग्जाम में क्वेश्चन बन रहे हैं तो हमें पता लगा कि मैक्सिमम जो इंपॉर्टेंट रहा है वो एक तो रहा है इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसको हम समबाहु, जिसकी सारी भुजाएँ बराबर हैं, और एक रहा है समकोण के बारे में। और तीसरी चीज जो पूछी गई है आपकी, या तो सर्वांगसमता या सिमिलरिटी, इससे एक क्वेश्चन वो अगर एक सेट में इससे क्वेश्चन लेके आ रहा है, सिमिलरिटी से लेके आ रहा है, तो एक में आपका समकोण से लेके आ रहा है और एक में आपका क्या लेके आ रहा है, समबाहु त्रिभुज में। इन तीनों चीजों के बारे में एक बार रिलेट करेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इन दोनों के बारे में जान लेते हैं। जैसे मैं इक्विलेटरल ट्रायंगल यानी समबाहु त्रिभुज की बात करूं तो इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है सर? इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसकी सारी भुजाएं बराबर हैं। क्षेत्रफल इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है एरिया। फॉर्मूला होता है under root three upon four A square. Simple सी बात। एक चीज है इसमें इंपॉर्टेंट, वो क्या है, हाइट। इसके बारे में एच, एच जब निकालता है हमें निकालना नहीं देखना, सीधा डायरेक्ट फॉर्मूला देखना है। अंडर रूट थ्री अपॉन में टू ए, इसका क्या रहेगा, हाइट रहेगा, ऊंचाई रहेगी, ठीक है। ये दो बातें नोट होगी। अगर इसी के बारे में बात की जाए, एक पूछा जा रहा है बार बार कि अंतर्वृत्त का क्षेत्रफल और बाहर के वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, यहां पर अगर मैं इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात करूं तो एक वृत्त खींचा जाएगा अंदर की ओर, एक वृत्त खींचा जाएगा बाहर की ओर, दो वृत्त बन गए। अगर मैं बात करूं यहां से एक पॉइंट है, इसको आर दे दूं मैं, और यहां से यहां तक का एक पॉइंट है, इसको बड़ा आर दे दूं, तो छोटी आर हमेशा क्या लिखी जाएगी, ए अपॉन में under root two under root three, two under root three निकाली जाएगी। ए दे देगा, मान लेते हैं कि ए छह सेंटीमीटर दे दिया, आपको रेडियस निकालनी है, त्रिज्या निकालनी है, आराम से निकल जाएगी, ठीक है। और अगर बड़ी आर के बारे में बात की जाएगी तो वो है ए अपॉन में under root three, A upon में अंडर रूट थ्री। रेशियो पूछा जा सकता है बाह्य और अंतर्वृत्त का, तो हमेशा ध्यान रखना एक अनुपात दो होता है। रेशियो पूछा जा सकता है बाह्य और अंतर्वृत्त का, क्षेत्रफल का रेशियो पूछा जा सकता है, यानी आर स्क्वायर अपॉन में आर स्क्वायर। तो याद रखना एक एक अनुपात चार हो जाएगा। बात सही है। इसके ये इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जिसमें आपको बस जस्ट आपको फॉर्मूले ध्यान में रखने हैं। मान लेते हैं कि आपको दे देता है कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, एक समबाहु त्रिभुज, हम क्वेश्चन भी करेंगे, समबाहु त्रिभुज है, उसकी भुजा दे दी है छह सेंटीमीटर। पूछ लेता कि अंदर की ओर जो वृत्त खींचा गया है उसका क्षेत्रफल बताइएगा। अगर ये छह सेंटीमीटर दी है, ये छह दी है, तो हम बोल देंगे ए बराबर है छह। इससे ये कैंसिल आउट हुआ, बच गया हमारा अंडर रूट तीन। अंडर रूट तीन कैसे बच गया? ऊपर तीन है, नीचे अंडर रूट तीन है, तो तीन को हम अंडर रूट तीन इंटू अंडर रूट तीन लिख सकते हैं। तीन से अंडर रूट तीन से अंडर रूट तीन कट गया, ये बच गया है। तो हमारी आर आ चुकी है कितनी? अंडर रूट तीन। एरिया पूछा है तो पाई आर स्क्वायर होता है किसका? इस सर्कल का, अंदर वाले सर्कल का। जैसे ही हम लगाएंगे तो हमें पता लग जाएगा कि सर पाई तो ऐसा कैसा आएगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो तीन आएगा, थ्री पाई क्या रहेगा इसका आंसर रहेगा। बात सही है। अगर मैं ऐसी ही एक, एक और कंडीशन के बारे में बात कर लूं, जैसे कि, ठीक है, अब ये क्वेश्चन में जाने से पहले एक और चीज, हम समकोण रहती है हमारी समकोण त्रिभुज के बारे में। अगर समकोण त्रिभुज के बारे में आपसे चीजें पूछा जाए, ए बी और सी, ये चीजें पूछा जाए, इसके अंदर भी बाह्य और अंतर्वृत्त। पहले तो इसका एरिया के बारे में पता होना चाहिए। एरिया किसके बराबर होगा? एक बटा दो, क्या बोल सकते हैं, बेस इंटू में परपेंडिकुलर, बेस इंटू में परपेंडिकुलर, यानी कहने का मतलब परपेंडिकुलर यानी लंब और बेस माने आधार, यानी आधार और लंब का मल्टीप्लिकेशन करेंगे आपका क्या निकल के आ जाएगा इसका एरिया। अगर इसके अंदर के ओर वृत्त खींचा जाए और एक बाहर की ओर वृत्त खींचा जाए तो हमेशा याद रखना, जब इस छोटी आर को आपको निकालना हो और इस बड़ी आर को आपको निकालना हो तो हमेशा तरीका क्या लगेगा, छोटी आर जब भी निकालना होगा हम लिखेंगे A plus B minus C upon में टू, जैसे कि, और बड़ी आर कैसे निकलेगी, सी अपॉन में टू। इसका कहने का मतलब ये है, जैसे कि मान लेते कि ये समकोण त्रिभुज है, इसकी ये भुजा तीन सेंटीमीटर है, ये चार सेंटीमीटर है और ये पांच सेंटीमीटर है। अंदर के वृत्त का रेडियस आपको निकालना होता तो हम क्या करते भाई, इन दोनों को जोड़ते, इन दोनों को जोड़ते और पांच से क्या कर देते, माइनस कर देते, तो यहां बच जाता दो, दो से दो कट जाता, एक आ जाता, एक सेंटीमीटर। अगर ये निकालना है, सी का मतलब ये लंबे वाली भुजा, इसका ही आधा यानी ढाई कहलाएगा। ठीक है, जब अंदर की वृत्त की त्रिज्या निकालनी हो और बाहर की वृत्त की त्रिज्या निकालनी हो, क्षेत्रफल तो आराम से निकल जाएगा क्योंकि सर्कल है भाई। इसका अगर क्षेत्रफल निकालना होता, एक सेंटीमीटर भुजा वो आई थी, रेडियस आई थी, क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, पाई आर स्क्वायर, यानी एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही आएगा, यानी पाई आंसर आ जाएगा। बात सही है, ये पॉइंट क्लियर हो गया। अगर पॉइंट क्लियर हो चुका है, अब आ जाते हैं हम क्वेश्चनों के ऊपर। और देखिएगा स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन काफी पहले भी पूछे जा चुके हैं और आगे भी अगर ट्रायंगल से क्वेश्चन आ रहा है तो जरूर आपका इस प्रकार का क्वेश्चन बनेगा ही।
क्योंकि पहले आ चुके हैं तो आगे भी आएंगे। किसी त्रिभुज की तीनों भुजाओं की लंबाई पी क्यू आर है, पी का स्क्वायर, क्यू का स्क्वायर, आर का स्क्वायर। बोल रहा है कि P into Q, Q into R और पी और पी इंटू आर, और पूछ रहा है तो बताइएगा वो त्रिभुज कैसी होगी। तो ध्यान रखना जब भी आपका स्क्वायर वाली चीज इंटू वाली चीज के बराबर हो जाए, जैसे कि स्क्वायर, क्योंकि इसमें क्या कर दिया, अलजेब्रा मिक्स कर दिया इसने, ये बराबर किसके है, भुजाओं के क्या है, मल्टीप्लीकेशन के बराबर दे रखी है। ये कंडीशन तभी हो सकती है जब प्रत्येक भुजा को हम क्या रख के चलेंगे, एक एक सेंटीमीटर रख के चलेंगे, वरना ऐसा कोई भी माप नहीं है कि अगर हम सारी भुजाओं को इक्वल नहीं करेंगे तो ये वाली कंडीशन कभी भी इक्वल नहीं हो सकती। तो हम ये बोल सकते हैं कि जब सारी भुजाएं ही इक्वल हैं तो ऐसी कौन सी त्रिभुज हो जाएगी, समबाहु त्रिभुज हो जाती है। आगे देखिएगा एक त्रिभुज के बारे में बात की गई। देखिएगा त्रिभुज में जब एंगल बनता है, मान लेते कि एक त्रिभुज है, ऐसे टेढ़ी मेढ़ी कुछ भी बना देते हैं, देखिएगा टेढ़ी मेढ़ी बना देते हैं, जैसे समकोण ही लेके चल लो। अगर मैं ये बोल दूं कि ये कोण नब्बे डिग्री है तो ये कोण सबसे बड़ा है इसमें, समकोण त्रिभुज में, तो इसके सामने वाली भुजा भी आपको सबसे बड़ी दिखाई दे रही है। यानी मैं ये बोल सकता हूं कि जो भी आपका वर्टेक्स होता है या मैं बोल दूं स्लोप होता है, उसके सामने वाली भुजा हमेशा हमेशा बड़ी रहेगी। इस क्वेश्चन में कुछ ऐसा ही पूछा गया है। कोण ए, बी और सी क्या बोल रहा है कि दो, चार और तीन के अनुपात में है और भुजाओं से संबंधित पूछ रखा है कि बड़ी भुजा और छोटी भुजा बतानी है। तो त्रिभुज बनाएंगे फटाक से, ए बी सी एक त्रिभुज बन गई है। वो बोल रहा है कि ये जो कोण है ये दो का है और बी कोण है ये चार का है, तो ये कोण कितने का है, तीन का। पूछा है सबसे बड़ी भुजा, बड़ी का मतलब है जो एंगल बड़ा होगा उसके सामने वाली भुजा, यानी सामने वाली इसके सामने कौन सी है, ए सी है। सबसे बड़ी तो ए सी आ गई, ए सी ऑप्शन में देखिएगा, ये ऑप्शन तो खत्म हो गया, हमारे बच गए दो ऑप्शन, ठीक है। सबसे छोटा एंगल पूछा है तो इसके सामने वाली भुजा सबसे छोटी होगी बी सी, इसके सामने क्या है, बी सी, ठीक है। आगे देखिएगा, अब बात आ जाती है, देखिएगा इस टाइप के क्वेश्चन में, यदि एक त्रिभुज पी क्यू आर है जिसमें पी क्यू दे रखा आपका, क्यू आर दे रखा है और पी आर भी आपको दे रखा है, तो त्रिभुज में कोणों का जो परिमाप घटते क्रम में लिखना है, कोणों का बताना है आपको, माप बताना, परिमाप नहीं माप बताना है। तो वही बात आ गई भाई, ये तो राइट एंगल ट्रायंगल दिखाई दे रही है क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल में ये ट्रिपलेट बना रही है भाई, तीन चार पांच का, दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो छह आठ दस का होता है, तीन से कर देते हैं तो तीन तिया नौ, तीन चौक बारह और तीन पचे पंद्रह। इसी प्रकार चार से मल्टीप्लाई, पांच से मल्टीप्लाई, ये क्या कहलाते हैं, समकोण त्रिभुज के ट्रिपलेट कहलाते हैं, वो समकोण त्रिभुज बनती है, ठीक है। अब यहां पर देखिएगा बोल रहा है कि पी क्यू और आर एक ट्रायंगल है जिसमें पी क्यू ये वाली तीन सेंटीमीटर है, क्यू आर ये वाली पांच सेंटीमीटर है, और आपका पी आर दे रखा, पी आर उल्टा बना दिया, ये ट्रायंगल उल्टा बन गया है, ठीक है ना। इधर रखेंगे हम आर, इधर रखेंगे क्यू, ठीक है ना। पी आर की बात कर रहा है, पी क्यू आर ये है पांच सेंटीमीटर, आर और इधर आ जाएगा पी, पी क्यू आर, ठीक है। आर पांच सेंटीमीटर, पी क्यू, पी और क्यू तीन सेंटीमीटर और पी आर है चार सेंटीमीटर, ठीक है। अब पूछ रहा है एंगल के बारे में पूछ रहा है, तो बताइएगा सबसे बड़ा एंगल कौन सा हो जाएगा? सर पी सबसे बड़ा हो जाएगा क्योंकि इसके सामने वाली भुजा सबसे बड़ी है, तो ये वाला एंगल सबसे बड़ा होगा। तो बोल रहा है कि घटते क्रम में लिखना है, तो सबसे बड़ा एंगल सबसे पहले आएगा, तो पी एंगल सबसे बड़ा है तो ये खत्म हो गए। आगे आता है क्यू और आर में से देख लीजिएगा कौन सा बड़ा है। आप इधर ये चार सेंटीमीटर है तो ये भुजा बड़ी, ये वाला एंगल बड़ा आएगा कि ये वाला? अब बोलोगे सर ये वाला, क्यू वाला, तो आंसर आ जाएगा ये वाला, ठीक है। आगे देखिए माध्यिका में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो माध्यिका के बारे में एक बार जान लीजिएगा। किसी भी त्रिभुज के अगर वर्टेक्स से खींची गई, क्या सामने भुजा पर खींची गई एक दूरी यानी एक सीधी रेखा क्या है? माध्यिका है। और माध्यिका जहां पर काटती है उसको हम सेंट्रोइड बोलते हैं, जी, जिसको जी से केंद्रक, केंद्रक से डिनोट करते हैं, ठीक है। माध्यिका का क्या, क्या काम क्या होता है कि त्रिभुज को बराबर भागों में, एरिया को बराबर भागों में बांटता है। जैसे कि मैंने सारी माध्यिका अगर खींची है तो कितने ट्रायंगल बन गए? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। तो मैं बोल दूंगा कि छह जो ट्रायंगल बने हैं सभी का क्या है? एरिया बराबर है, ठीक है। अब ये बात समझ में आ गई, एरिया बराबर है। अगर मान लेते कि ये माध्यिका ये सामने वाली जो है इधर से ये खींची गई, इधर से ये खींची गई, ये कहीं मिड पॉइंट पर काटती हैं, ये छोटे वाला ट्रायंगल बना, ये वाला छोटा वाला ट्रायंगल बना। कई बार इसका रेशियो पूछ लेता है बड़े वाले ट्रायंगल के साथ, तो हमेशा इसका याद रखना कितना होता है, एक अनुपात बारह होता है, एक अनुपात बारह होगा। अगर बोल दे कि ये वाले ट्रायंगल का और बड़े वाले ट्रायंगल के साथ, तो एक अनुपात छह लिखना है। क्या लिखना है? एक अनुपात छह लिखना है। अगर दो ट्रायंगल को ऐसे मिक्स कर दे तो कहने का मतलब एक और एक दो अनुपात छह यानी एक अनुपात तीन हो जाता है, ठीक है। बार बार यही चीजें पूछी जा रही हैं, जैसे कि इसी क्वेश्चन में पूछा गया जी क्या है, एक सेंट्रोइड है। जी क्या है, सेंट्रोइड है। देखिएगा ध्यान से, अब ट्रायंगल बनाएगी भाई, ये माध्यिका, ये माध्यिका और ये माध्यिका, ये सेंटर है जी, इधर लिख देते हैं जी है, ठीक है। एडी क्या है, एक माध्यिका है, और पी और क्यू भुजा ए बी और ए सी के मध्य बिंदु हैं, ए बी और सी, पी और ये है क्यू। देखिए मैंने बोला था कि मध्य बिंदु के बारे में बात करेगा, मध्य बिंदु है। एडी क्या है, माध्यिका है, ठीक है। जी क्या है, केंद्रक। केंद्रक कब बनता है, जब माध्यिकाएं क्या है एक दूसरे को काटेंगी, यानी मीडियन क्या करेंगी, इसको काटेंगी, जहां पर एक बिंदु मिलेगा उसी को हम सेंट्रोइड या केंद्रक बोल सकते हैं। बोल रहा है कि पी क्यू एडी को आर पर काटती है, तो A R raise to A R, A R ये वाला, ए आर ये वाली भुजा पर आर पे काटती है, और इसका रेशियो बताना है आर जी के साथ, इस वाले का रेशियो इसके साथ बताना है। तो ज्ञात करना था इसका रेशियो। अब ध्यान से सुनिएगा, जब ये सेंट्रोइड काटता है, अगर इस पूरी मीडियन की बात करूं, ये पूरी ए और डी की बात करूं, ए डी अगर सेंट्रोइड जी है तो ए जी और जी डी इनका जो रेशियो होता है वो दो अनुपात एक का होता है। सर इसका तो पता है, लेकिन इसका क्या निकालें? देखिएगा, अगर मुझे इसका निकालना है तो हम क्या करेंगे, ये अगर मीडियन पॉइंट है, ये मिड पॉइंट है, तो मिड पॉइंट को काटने वाली इन दोनों का अनुपात A R A R raise to आपका आर आर डी, ये होता है एक अनुपात एक होता है। ये क्या होगा, एक अनुपात एक। तो हम क्या करेंगे, या तो हम सीधा याद रख लेंगे, वरना हम इसको प्रूफ करते हैं। अभी मान लेते हैं कि ए डी आपका छह सेंटीमीटर है, ए डी क्या है, छह सेंटीमीटर है। तो बताइएगा अगर ए डी छह सेंटीमीटर है तो ये सर क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो नीचे वाला पार्ट कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। ठीक है, अगर ये तीन है और ये तीन है। अब पूरे की बात करें, पूरे का देखिएगा, अगर मैं बोलूं ए जी, ए जी सर कितना होता है, पूरी एडी का, एडी का दो बटा तीन भाग होता है, दो बटा तीन भाग होता है। तो हम बोलेंगे अगर ये दो बटा तीन भाग है तो यहां पर ये एडी में मान के चल रहा हूं छह सेंटीमीटर, तो गुणा में छह किया तो तीन से इसको कैंसिल आउट किया, ए जी आ गया है चार। यहां से यहां तक की दूरी आ चुकी है कितनी, चार आ चुकी है, लेकिन यहां से लेके इस पॉइंट तक की दूरी तीन सेंटीमीटर है, ये अपने आप कितना आ गया, एक सेंटीमीटर आ चुका है। आर जी, आर जी क्या आ गया है, एक सेंटीमीटर आ गया। पूछा क्या है, ए आर और आर जी, आर जी हमारा एक आ गया है और ए आर कितना है हमारा, तीन है, तो तीन अनुपात एक हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब इसी के ऊपर एक क्षेत्रफल से क्वेश्चन पूछ लिया गया। देखिएगा, अगर क्षेत्रफल से पूछा जाए, मैंने बताया था कि अगर बीच वाली इस वाली ट्रायंगल का आपको एरिया पूछेगा तो एक अनुपात बारह, हमेशा याद रखना एक अनुपात बारह। अब ऐसे ही आपसे पूछा गया कि एक ट्रायंगल ली गई, दो ट्रायंगल लिया, ली गई हैं, जिनमें बात की गई है कि वैसे ही मीडियन बनाने का वही वाली चीज़ है भाई, मीडियन वाली चीज़ इसमें भी दे रखी है। बोल रहा है कि एक ट्रायंगल है ए पी क्यू और ए बी सी ए में क्या है, पी और क्यू भुजा ए बी ओ के क्या है, मध्य बिंदु है, A B P and Q इसके मध्य बिंदु है। ठीक है, सिंपल सी बात। अब आगे की ओर क्या बोला गया, जी क्या है, उसका केंद्रक है। केंद्रक कब बनता है सर, जब मीडियन मिलती है तभी केंद्रक बनता है। मीडियन मिली और केंद्रक हमें मिल जाता है, ये केंद्रक है। पूछा गया कि ये जो जी है, क्योंकि इसको हमेशा जी से ही डिनोट किया जाएगा, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना। अगर ये जी है तो यहां पर देखिएगा P G Q, P G Q ये वाली, इसका क्षेत्रफल से ए ए पी और क्यू, इसके क्षेत्रफल से अनुपात बताना है। अब मेरे को एक चीज बताइएगा, अभी अभी हमने इनका रेशियो देखा था, इनकी हाइट का रेशियो देखा था, क्या आया था? तीन अनुपात एक। कौन से क्वेश्चन में देखा? इस वाले क्वेश्चन में तीन अनुपात एक आया था। अगर एरिया हमें निकालना है तो एरिया निकालते टाइम हम क्या कर देते हैं, उसी चीज का क्या कर देते हैं, स्क्वायर कर देते हैं। जैसे ही स्क्वायर करोगे हमारा एरिया निकल के आ जाएगा। अब ये पूरा का पूरा इधर का ये ट्रायंगल लिया है तो सीधी सी बात है, हम क्या बोल देंगे, इसका सर स्क्वायर कर दो, नौ अनुपात एक हो जाएगा। बात सही है। आगे की ओर चलते हैं। अब यहां पर देखिएगा, सिंपल सी बात कर दी, वही मीडियन की बात की है भाई इसने भी। मीडियन खींची गई इस प्रकार से, ये देखो मीडियन खींच दी गई, और मैंने बोला कि एक अनुपात छह के अनुपात में होती है, है ना, होती है ना। अब अगर एक अनुपात छह के अनुपात में होती है तो बोला कि जी सेंट्रोइड है, ए डी, ए डी नाम दे दिया गया सभी मीडियन का, बी ई और क्या दे दिया, सी एफ दे दिया गया। माध्यिकाएं हैं, जी क्या है, केंद्रक है, ये क्या है आपका केंद्रक है। अब बात करता है कि, कि यदि त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल, पूरी ट्रायंगल का क्षेत्रफल कितना दे दिया आपका, छियानवे वर्ग सेंटीमीटर दे दिया है, तो त्रिभुज B G D, B G D इसका क्षेत्रफल आपसे पूछा है। और मैंने बोला था कि एक ट्रायंगल का आपसे पूछे पूरे ट्रायंगल के साथ रेशियो, तो हम एक अनुपात छह बताते हैं, यानी छह की वैल्यू यहां पर कितनी दे रखी है, छियानवे दे रखी है। छह की वैल्यू छियानवे है, एक की वैल्यू निकालेंगे तो कितनी आ जाएगी, भाग दे दो सोलह आ जाएगी, तो आंसर क्या आ जाएगा, सोलह सेंटीमीटर, ठीक है ना। ऐसे ही ये भी आपका एक क्वेश्चन इसी प्रकार का है जी, एक सेंट्रोइड लिया गया, क्षेत्रफल ज्ञात कीजिएगा। किसका ज्ञात करना अभी आपको, इसका ज्ञात करना है, यहाँ पर लिखा नहीं गया, typing mistake, B D F का। अब ये ट्रायंगल बनाई गई, मीडियन खींची गई, बस खींची गई मीडियन। अब यहां पर मीडियनों के नाम दे दिए गए हैं ए डी बी ई और सी और एफ। मीडियन खींची गई। अब यहां पर बात क्या आती है, जी उसका सेंट्रोइड है, बी डी जी और एफ, इस पूरे हिस्से का, इस वाले का। अगर ये एक है तो ये दो हो जाएगा, दो अनुपात छह, यानी मैं बोल दूंगा एक अनुपात तीन बोल सकते हैं। हम क्या बोल सकते हैं, एक अनुपात तीन बोल सकते हैं। अगर ये एक अनुपात क्या है, तीन है, तो यहां पर मुझे समझ में आया कि पूरी त्रिभुज अगर आपकी निकालनी है तो एक की वैल्यू अठारह के बराबर है, तो पूरी की कितनी हो जाएगी, अठारह से मल्टीप्लाई, अठारह तीय अठारह तीय चौवन।
ठीक है, आगे देखिएगा। अब ये आता है आपका क्वेश्चन जिसमें हम सिमिलरिटी का प्रयोग करते हैं, या हम बोल सकते हैं समरूपता, सर्वांग क्षमता, ये चीज़ें होती हैं। अब वो टाइम जा चुका है कि हम सर्वांग क्षमता, समरूपता क्या होता है, ए ए एस लगाएंगे, एस एस ए लगाएंगे, उन चीज़ों के बारे में फोकस नहीं करना हमने, सर डायरेक्ट क्वेश्चन आने चाहिए। ठीक है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन के लिए समझिएगा इस क्वेश्चन में दिया क्या है। ए बी सी के आधार से समानांतर एक क्या खींचा गया, बी सी के समानांतर एक क्या खींची गई, रेखा खींची गई। ठीक है, एक्स वाई, जिसका नाम दे दिया एक्स वाई। ठीक है, ए बी और ए सी को बिंदु एक्स और वाई पर काटती है। ए बी आपको दे दी है चार सेंटीमीटर, ये पूरी वाली, ये वाली दे दी है चार सेंटीमीटर दे दी है, ये चार सेंटीमीटर दे दी है। बी एक्स, बी एक्स ये दे दिया है आपको, और सी वाई सी दे दिया है, दोनों दोनों दो दो सेंटीमीटर दे दिए। अब ये बताइए, ये भी दो सेंटीमीटर, ये भी दो सेंटीमीटर, और ये इसके समानांतर खींची गई है, तो हम ये बोल सकते हैं कि सर ये चार है, ये दो है, तो ये भी दो आ जाएगा, अगर ये दो है तो ये भी दो आ जाएगा। पूछ क्या रहा है, ए वाई की वैल्यू सीधे समझ में आ रही है, दो सेंटीमीटर आ जाएगी। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसका मीडियन पॉइंट बन चुका है दोनों भुजाओं का। अब आ जाता है इस वाले क्वेश्चन पर, देखिएगा एक त्रिभुज है ए बी सी, बोल रहा है कि डी ई नाम दे देते हैं क्योंकि ट्रायंगल के जब भी हम कोई भी क्वेश्चन निकालेंगे हमें क्या आना चाहिए, उसका क्लियर होनी चाहिए। डी एफ खींचा गया, डी ई खींचा गया, ये है बी सी के समानांतर, जो क्या है अन्य भुजा को डी और ई पर काटती है। ए बी की लंबाई दे दी, यानी इस पूरे की लंबाई आपको गिवन है, ये गिवन है, और ए सी की लंबाई भी आपको दे रखी है, इस वाले और इस वाले की पूरी लंबाई भी आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है, चौबीस। और ए डी दे रखा है, ये वाला ये दे रखा है। पूछा क्या है, ए ई, ये पूछा है, ये छोटा हिस्सा पूछा, तो हम बोल देंगे कि sir A D, A D, A D upon में पूरी भुजा ए बी बराबर किसके होगी, इस छोटे वाली भुजा के बटे में पूरे वाली भुजा। इस प्रकार से लगानी है आपको। अगर मान लेते हैं कि कुछ बच्चे ऐसे लगा देते हैं कि ए बी अपॉन में ए सी, पहले दोनों की दोनों बड़ी भुजाएं ले लेते हैं फिर छोटी, कोई दिक्कत नहीं, आप ऐसे भी लगा सकते हो। लेकिन ए बी के बराबर में क्या लिखना है, हमेशा ए डी लिखना, ठीक है ना, और ए सी के बराबर में क्या लिखोगे, ए ई। दोनों तरीके सेम है, आप किसी से भी इसको लगा सकते हो, ठीक है ना, रेशियो बराबर रहते हैं। ए डी दे रखा, ए बी दे रखा है और ए डी भी दे रखा है। ए डी दे रखा है इक्कीस, ए बी दे रखा आपको छत्तीस, यानी थ्री पॉइंट सिक्स दे रखा है। और क्या दे रखा है, ए ई दे रखा है, ए ई देखिएगा, ए ई नहीं दे रखा, निकालना है, एक्स लिख देते हैं। ए सी दे रखा है चौबीस, कैंसिल आउट कर दिया, पॉइंट से पॉइंट कर गया, बारह दूनी और बारह तीये, तीन सत्ताबार पॉइंट है यहाँ पर, सात दूनी चौदह, यानी वन पॉइंट फोर सेंटीमीटर, ठीक है ना।
देखिएगा, दो समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाओं का अनुपात दे रखा है। भाई दो हैं संगत भुजाओं का मतलब समरूप त्रिभुज का मतलब भाई इसका रेशियो एक अनुपात तीन में है, तो इनके ऊंचाइयों का रेशियो पूछा है, तो अगर एक भुजा का रेशियो और वो बोल दे कि समरूप है वो, तो हम सीधा बोल देंगे इनके ऊंचाइयों का रेशियो भी क्या रहेगा, एक अनुपात तीन रहेगा। लेकिन अगर क्षेत्रफल की बात करें तो क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर हो जाएगा, एक अनुपात नौ लिखेंगे। लेकिन अगर परिमाप की बात करें तो परिमाप भी क्या आएगा, एक अनुपात तीन के अनुपात में आएगा। ठीक है ना, बात सही है। अब आ जाते हैं सबसे जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, उसको हम बाद में क्यों कर रहे हैं, क्योंकि सर इसमें फॉर्मूला बताने की बहुत जरूरत थी। अब देखिएगा मैंने क्या बोला था कि भाई इसमें फॉर्मूला बहुत जरूरी था, इसलिए मैंने पहले फॉर्मूले को बताया, फिर इसको लेके आते हैं। एक समकोण त्रिभुज जिसकी एक भुजा आपकी इतनी दे रखी है और दूसरी भुजा क्या दे रखी है, इतनी दे रखी है, यानी 4.8 दे रखी है। तो यहां पर मुझे एक त्रिभुज बनानी पड़ेगी समकोण वाली, जैसे मैंने एक त्रिभुज बनाई समकोण त्रिभुज। अब यहां पर बात आती है कि समकोण त्रिभुज में सर मुझे कर्ण ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि इसने बाह्य वृत्त के बारे में जिक्र किया गया है, बाह्य वृत्त जो खींचा गया है उसका क्षेत्रफल के बारे में जिक्र किया है। अगर मैं एक कर्ण निकल जाएगा कि सर इसके कर्ण को ही मैं आधा कर दूंगा और मेरा क्षेत्रफल निकल जाएगा। अब यहाँ पे आता कि सर कहीं ना कहीं समकोण त्रिभुज है तो ट्रिपलेट बनेगा, छत्तीस अड़तालीस का ट्रिपलेट कहाँ बनता है। अब तीन से उसको डिवाइड करके देखिएगा, छत्तीस को, दोनों को अगर मैं तीन से डिवाइड करता हूं तो मुझे पता लग जाएगा यहां पर बारह आ गया है। अब मैं देखूंगा कि सर बारह आ गया है तो जरूर तीन से मल्टीप्लाई हुआ है बारह का, और चार का भी बारह का, और पांच का भी बारह का। क्यों, बेसिक ट्रिपलेट क्या होता है, तीन चार और पांच होता है। अगर इसका बारह से मल्टीप्लाई हुआ है तो ये छत्तीस आएगा, इधर आया था बारह का मल्टीप्लीकेशन अड़तालीस, इधर आएगा तो साठ। ये सभी के सभी पॉइंटों में है तो इसके पॉइंट लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, छह बच जाएगा। ये आ गया है छह सेंटीमीटर, क्या आ गया है ये छह सेंटीमीटर आपका आ चुका है। अगर ये छह आ गया है तो बाह्य वृत्त की त्रिज्या क्या आएगी, इसकी आधी क्या होती है बाह्य वृत्त की त्रिज्या। अभी अभी लिखवा था मैंने, बड़ा आर कैसे निकलेगा, इस कर्ण को भाग दिया जाएगा दो से, जैसे ही दो से विभाजित कर देंगे तीन सेंटीमीटर आ चुका है। भाई रेडियस आ चुकी है, बड़े आर की त्रिज्या आ चुकी है तीन सेंटीमीटर। क्षेत्रफल निकालेंगे तो हम क्या है, पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर, आर क्या है, तीन तिया नौ हो गया, नौ पाई, नौ पाई देखिए जिस भी ऑप्शन में है वही इसका आंसर होना चाहिए। ठीक है, तो मिलते हैं ऐसे ही जोश के साथ नेक्स्ट सीरीज में, और ऐसे ही बताते रहना बेटा जो भी आपको क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है, जो भी आपको चीज़ें अच्छी लगती हैं, ठीक है ना, जो भी आपको लगता है कि इस वाले पोर्शन में मेरी वीकनेस है, तो वो वाले टॉपिक हम जरूर कंप्लीट करेंगे। तो ध्यान रखना। जय हिंद।